दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपके लिए खबरों का छक्का लगाते हैं। उसी क्रम में हम चर्चा करेंगे कि अब पाकिस्तान के लोगों को मोदी जैसे लीडर की तलाश है। तो भाई साहब मोदी जी भारत में टेढ़े लोगों को सीधा कैसे कर रहे हैं? जम्मू कश्मीर में property tax नहीं लगता था, लेकिन अब लगने लगा है, विरोध हो रहा है उसका। ONGC ने कच्चे तेल के भंडारों को निकालने के लिए जबरदस्त ड्रिलिंग चालू करी है। कहां पर? Bill Gates ने भारत की प्रशंसा के द्वार खोले हैं। पंजाब में चूंकि कमजोर सरकार है तो देश विरोधी ताकतें मजबूत हो रही हैं। हर घटनाक्रम एक से बढ़कर एक है, आपको सुनकर पक्के से मजा आएगा, आनंद के साथ, इसलिए वीडियो देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों ये पाकिस्तानी व्यक्ति है, इनका वीडियो शायद आपने देखा होगा। हमें भैया सच्चाई नहीं पता है इनके बारे में, और ये भी हो सकता है, संभावना है कि भारत से व्यू बटोरने के लिए इन्होंने जानबूझकर ऐसा बोला हो ताकि भारतीय भोली भाली जनता खूब वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब करे, इनका धंधा चमके। लेकिन दोस्तों एक बात जो उन्होंने सही कही वो बात ये है कि साहब हमें मोदी इसलिए चाहिए क्योंकि मोदी जो है टेढ़े लोगों को सीधा कर देता है। तो ये बात तो भाई साहब सही कही है। पाकिस्तान को सीधा कर सके, पाकिस्तान की इकोनॉमी अच्छी हो, उसके लिए मोदी की जरूरत है। उनका कहना है कि साहब काहे बंटवारा करवा लिए, पाकिस्तान और भारत को एक होना चाहिए था, तो आज हमें जो है खाने के लाले नहीं पड़ते। ये बात भी भाई साहब सही है। लेकिन दोस्तों कभी-कभी ये भी लगता है कि बंटवारा जो हुआ था वो सही हुआ था, क्योंकि कम से कम अब हम अपने देश को तो आगे ले जा पा रहे हैं। लेकिन दोस्तों जो बात है कि टेढ़े लोगों को सीधा कैसे किया जाता है, तो वो देखा जा सकता है दिल्ली एयरपोर्ट पर। यहाँ पर Pawan Khera साहब को भैया गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन हमारा सुप्रीम कोर्ट उसे साबित करना है दुनिया की नजर में कि वो इंडिपेंडेंट है, आजाद है, निष्पक्ष है। इसलिए उसने चंद घंटों में इन्हें प्रोटेक्शन दे दी, भैया गिरफ्तारी से आजादी दे दी। हमारा एक छोटा सा सवाल है, देश में ऐसा कौन सा सामान्य व्यक्ति है जिसे सुप्रीम कोर्ट समय निकालकर उसके ऊपर इतना मेहरबान होने जा रहा है? मतलब ये स्पेशल ट्रीटमेंट क्यों? लेकिन फिर भी चलो अच्छी बात यह है कि जज साहब ने ये तो कहा कि पब्लिक में जो बातचीत करने का स्तर होता है वो मेंटेन किया जाना चाहिए। लेकिन किसे बता रहे हैं इन्होंने? भैया जी मोदी जी का नाम बदनाम तो अभी किया है। ये हमेशा से आप इनकी कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस उठा के देख लीजिए, बदतमीजी से भरी हुई होती है, और हम तो भैया इनको सुनते भी नहीं है सिर्फ इसी कारण से। अब दोस्तों ये जो उथल पुथल चल रही है वो चलती रहेगी, लेकिन उससे महत्वपूर्ण घटनाक्रम हुआ है कश्मीर में। सोचो दोस्तों आप कि पूरे भारत में property tax लगता है, लेकिन कश्मीर में नहीं लगता था भाई साहब। देखो इसलिए भाई साहब 370 हटने से बड़ा दर्द होता था। आप स्वयं देखिए भाई साहब कि अगर जो है नगर पालिका की सुविधाएं चाहिए कश्मीरियों को, तो क्या टैक्स हिमाचल प्रदेश वाले भरेंगे, उत्तर प्रदेश वाले भरेंगे?
आपको सुविधाएं चाहिए, टैक्स भरो। चूंकि ये टैक्स नहीं भरते थे इसलिए इन्हें भैया टैक्स की कीमत क्या पता है भाई साहब, इसलिए इन्हें देश से प्यार नहीं था। अब भैया जब टैक्स भरेंगे तो ये पूछेंगे भी कि भैया हमारे टैक्स का सही इस्तेमाल करो। अभी तक तो भाई साहब भारतीय जनता के पैसे से जम्मू कश्मीर में गुलछर्रे उड़ाए जा रहे थे, लेकिन अब बदलाव आ रहा है तो लोग विरोध कर रहे हैं कि ये कैसी Dictatorship है, ये नहीं होना चाहिए, हमें जो है चुनाव नहीं करवा रहे हो, टैक्स लगा रहे हो। और भी चुनाव और टैक्स का क्या लेना देना, आपने जो है property tax दिया तो इसका इस्तेमाल क्या उत्तर प्रदेश में किया जाएगा, मध्य प्रदेश में किया जाएगा, कश्मीर में आपकी नगर पालिका है, आपसे टैक्स लेगी, आपकी भलाई में इस्तेमाल करेगी। अगर आपके टैक्स का दुरुपयोग होता है तो उठाइए उसको अपनी नगर पालिका नगर निगम के सामने। लेकिन भाई साहब जिन एक्शंस से काम सुलझे वो थोड़ी करना है इनको, इन्हें काम उलझाना है तो उलझाते रहो। दिल्ली में बहुत सुलझा हुआ व्यक्ति है, उसको पता है भाई साहब कब क्या कैसे करना है। इसी बीच दोस्तों आप अपनी आंखों के सामने देख लीजिए, अगर कमजोर सरकार बैठती है तो देश विरोधी ताकतें अपने आप मजबूत हो जाती हैं, कुछ करना थोड़ी पड़ता है। देख लो आप पंजाब में, आपको दोस्तों याद होगा पीएफआई के खिलाफ भारत सरकार ने एक्शन लिया था। आप बताओ देश में कहाँ विरोध प्रदर्शन हुए थे, कहाँ हो हल्ला हुआ था, लेकिन जो है पंजाब में आप देखिए कितना रायता फैल रखा है। पॉइंट यह है कि जो राज्य सरकार है वो पूरी तरह से अक्षम है और वो जानबूझ के इस खालिस्तानी मूवमेंट की आग में पेट्रोल घी डाल रहे हैं। इसलिए जो लोग झाड़ू लिए घूमते हैं उन्हें देखना चाहिए पंजाब की हालत और सोचना चाहिए कि जो आज पंजाब में हो रहा है, क्या आप उसी आग में पूरे देश को धकेलने के लिए तैयार बैठे हो? आपकी झाड़ू जिसे देश में सफाई करनी थी, अब वो भैया देश विरोधी आग को भड़का रही है। अब भी अगर आपके दिमाग का बल्ब ना चले तो भाई साहब कब चलेगा, ये हमारी समझ के बाहर है। इसी बीच दोस्तों बचपन में स्कूल से हम पढ़ते चले आ रहे हैं कि भारत का सबसे बड़ा कच्चे तेल का भंडार Mumbai हाई में है। प्रणब मुखर्जी साहब बढ़िया आदमी है, उनके कार्यकाल में वहां कच्चे तेल का भंडार खोजा गया था, लेकिन तब से लेके आज तक कुछ काम नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ भाई साहब? दोस्तों हमारी तरह आपको जानकर भी हैरानी होगी कि वहीं वहीं जो है एक सौ तीन कच्चे तेल के भंडारे कुएं हैं। उनमें भैया ड्रिलिंग करने के लिए ONGC ने दो बिलियन डॉलर टेबल पे धर दिए हैं। और कितना बड़ा भंडार है जरा कल्पना कीजिए, दस करोड़ टन कच्चे तेल और गैस का भंडार है उसी Mumbai हाई के बगल में। लेकिन भैया हमारे तो कर्म फूटे थे, हमें ड्रिलिंग नहीं करना थी, लेकिन अब हो रही है। यही बात लोगों को फूटी आंख नहीं सुहाती कि अरे यार जो है हम भारत को कच्चा तेल बेच बेच के पैसा कमा रहे थे, दलाली उड़ा रहे थे, अब मोदी ने भैया जी सब मैट दिया, अब कैसे दलाली खाएंगे जब, जब भारत कच्चे तेल और गैस के मामले में आत्मनिर्भर बन जाएगा। लेकिन मोदी साहब बना के छोड़ेंगे, हमारे सामने ये पूरा घटनाक्रम अनफोल्ड हो रहा है। अब दोस्तों आज की बात नहीं है, हजारों साल पहले भगवान श्री राम ने लक्ष्मण जी से कहा था कि स्वर्णमयी लंका अपी ना रोचते लक्ष्मण, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरियसी। मतलब अपनी जननी पर और जन्मभूमि पर गर्व करना हमें भगवान श्री राम ने सिखाया है। सोने की लंका के सामने भी हमें अपने धरती की माटी प्यारी होना चाहिए। लेकिन जिन लोगों को आज तक अपने देश पर गर्व नहीं है, प्यार नहीं है, वो सुने Bill Gates की बात। Bill Gates ने भारत के लिए प्रशंसा के द्वार खोल दिए हैं। इनका कहना है कि लोग कहते थे भारत से ये नहीं हो सकता, भारत से वो नहीं हो सकता, और भारत ने उन्हीं ना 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 कहने वालों के सामने हाँ कर दी है, सफलता प्राप्त कर ली है। हर फील्ड में भारत की प्रगति देखने लायक है। और आज Bill Gates को दुनिया के निराशामयी वातावरण में उम्मीद और आशा की किरण दिखाई देती है तो केवल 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 भारत में। आप दोस्तों, जिन लोगों को भगवान राम की बात मान के भारत पर गौरव नहीं हुआ, कम से कम Bill Gates की बातों पर तो वो भरोसा करेंगे, और ना भी करें भैया तो हमें पता है उन्हें देश को गाली देने में ही मजा आता है, उनके लिए हमने वीडियो बनाया भी नहीं है भैया वैसे भी। अब दोस्तों, इस बार होली का जो पर्व है वो विशेष है। कारण ये है कि 12 सालों के बाद पड़ रहा है गजलक्ष्मी राजयोग। बड़े बड़े ज्योतिषाचार्यों की बात आप टीवी यूट्यूब पर सुन लीजिए, वो कहेंगे कि इन इन राशियों को लाभ मिलेगा अगर वो ये तंत्र मंत्र पढ़ेंगे, ये टोटका करेंगे, ये जादू करेंगे। लेकिन हम आपसे ये बात कह रहे हैं कि गजलक्ष्मी राजयोग का लाभ सबको मिलेगा। जो व्यक्ति महालक्ष्मी जी की आराधना करेगा उस पर महालक्ष्मी जी कृपा बरसाएंगी। यदि आपने साक्षात और सजीव महालक्ष्मी जी के आदेश को पढ़ लिया तो आप पालन अपने आप कर लेंगे और उसी में आपकी मदद करेंगे आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स, आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स। जिस कोर्स में आपकी रुचि है उसे ज्वाइन करने के लिए लिंक मिल जाएगी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों, आज आप 100% गारंटी के साथ कागज पर लिख के जहां रखना हो रख लीजिए। एक बार यदि आपने श्री चार्ट महालक्ष्मी जी की शरण में समर्पण कर दिया तो आपको पैसा कमाने से दुनिया का कोई बल्लम कभी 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 नहीं रोक पाएगा। पक्का जानिए ये बात को। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय श्री राम।